उम्शंति आज 24 अगस 2023 आज की साकार मुडली से हम बच्चों को गुण सीखने मलता एक रस बनने का ब्राम्हन जीवन हमारा इसमें हमारा पुर्शार्त ही है अपनी अवस्था को बनाना जैसी अवस्था होगी वैसी ही हमारी व्यवस्था होगी हमारा सारा अटेंशन अपनी अवस्था बनाने पर होना चाहिए क्योंकि इसी संगा म्योग पर हम अपनी स्ट्रेस्ट अवस्था बनाते हैं उच बद पाने के लिए हमें अपनी अवस्था को अच्छा बना कर रखना जरूरी है कई बार व्यवस्था को ठीक करने के लिए हम अपनी अवस्था खराब कर लेते हैं चोटी चोटी बातों में अपनी अवस्था को बिगार देते हैं जिसके कारण होता क्या है अवस्था तो बिगड़ गई तो अवस्था जैसी होगी वैसी ही तो भी अवस्था होगी तो भी अवस्था भी ठीक नहीं रहती है और इसका जो result हमें मिलना चाहिए वैसा result नहीं मि तो पूर्ण है, जैसे simple सा काम सफाई का है, या खाना बनाना है, या कोई project पर काम करना है, कर तो लेंगे, लेकिन गुस्से में, irritation में, चिट-चिड़ेपन के साथ किया, तो भी वो काम तो अपने समय पर पूरा हो जाएगा, लेकिन अवस्था किस cost पर हमने वो कारे किया, वो कारे किया, तो उसका result क्या होंगा, उसको complete करने के बाद जो खुशी, आनंद होना चाहिए, जो हलका पन होना चाहिए, वो अनुभव नहीं करेंगे, इसलिए अपनी अवस्था बनाने पर ही हमें attention देना है, जैसी अवस्था होगी, वैसी व्यवस्था होगी, और अवस्थ कैसे बनेगी हमारी, एक के साथ हमारा connection होगा, एक से रस लेने की आदत होगी, एक शबाबा के उपर पूरा निस्चे होगा, और उस एक को ही याद करेंगे, तब हमारी अवस्था जो है, वो अचल, अडोल, स्थिर रहेगी, हलचल में नहीं आएंगे, फिर कैसी भी परस्त हम पर प्रभाव नहीं डाल सकती, अगर हम एक के साथ जुड़े हुए हैं, अगर पुरानी दुनिया, देह और देह के इंधरियों के सुख में, अनेक प्रकार के लोगों में, अगर बुद्धी अठकी हुई है, एक से रस नहीं ले रहे हैं, पर मात्मा से connect नहीं है, और अगर बुद्धी नहीं है, तो अवस्ता नहीं है, इसलिए एक को याद करें, एक रस बनने के लिए, अचल अडोल बनने के लिए ये पक्का नस्चे होना चाहिए, कि एक श्यव बाबा ही सच्चा सहारा है, और उसी से मुझे गुणा और शक्तियां मिलने वाले हैं, उसी स मुझे वर्सा मिलता है, अगर पक्का नस्चे है, तो उस एक की याद में मगन रहेंगे, और अवस्ता अचल अडोल रहेगी, आज सारा दिन में जब भी याद करने बैठे, चेक करें, अव यभी चारी याद है, कोई और याद ना आए जब बाबा को याद करने बैठे, ऐ कि कक कि याद है।